वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी न्यू लेटेस्ट वाली।
आपका स्वागत है हमारी एक और न्यू video में। इस video में आज हम बात करेंगे phone pe के बारे में। बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि यदि हमारे पास ATM कार्ड नहीं है, डेबिट कार्ड नहीं है, क्या हम phone pe को यूज कर सकते हैं, किसी भी किसी को भी मनी ट्रांसफ़र, मोबाइल रिचार्ज का हम जो है लाभ ले सकते हैं। तो इस video में आज हम डिटेल से कवर करेंगे कि हम phone pe को Bina ATM card के, बिना डेबिट कार्ड के चला सकते हैं या फिर नहीं भी चला सकते हैं, तो हम कैसे चला सकते हैं। वीडियो में आज हम आपको आगे बताएंगे कि किस तरीके से आपको यूज कर सकते हैं। डिटेल्स में आज हम आपको पूरा जो है वीडियो कवर करेंगे। दोस्तों, आपको दो बातों का यहाँ पे आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। पहला, मान लीजिए आप पहले कोई पेटीएम चला रहे थे, गूगल पे चला रहे थे, या फिर दोनों आप चला रहे हो, वहाँ पे आपने अपना कभी यूपीआई जो है लेन देन किया था, तो उस टाइम पे अगर आपने मान लो कि उस टाइम पे आपके पास डेबिट कार्ड था, लेकिन अब आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है, वो खो चुका है, वो गुम हो चुका है, आप उनको बंद करके सिर्फ phone pe use करना चाहते हो या फिर तीनों को यूज करना चाहते हो, अभी आपको phone pe को रिसेंटली बनाना है, तो आप Bina डेबिट ATM card के इसको यूज कर सकते हो। लेकिन मेन चीज़ क्या है, मान लो जी हमारे पास हमको ना तो हमने कभी फिन phone पे मतलब पेटीएम यूज किया, ना गूगल पे यूज किया, हम अभी न्यू यूज़र हैं, हमारे हमने शुरुआत phone pe से की है, अब हमारे पास सिर्फ जो है बैंक खाता है, ना किसी प्रकार का डेबिट कार्ड है, ना ATM कार्ड है, क्या अब हम जो है हम phone pe को यूज कर सकते हैं? तो हम आपको यहाँ पे जानकारी दे देते हैं कि आपको चाहे वर्चुअल चाहिए या फिजिकल, आपको ATM चाहिए ज़रूर, डेबिट कार्ड चाहिए ज़रूर। तो दोस्तों अगर आपके पास डेबिट ATM कार्ड नहीं है तो आप phone pe use नहीं कर सकते। लेकिन एक रास्ता है, अगर आप चाहते हो कि आपको कोई फॉर्म ना भरना पड़े, आपको कहीं भी बैंक में ब्रांच में ना जाना पड़े, आपको किसी भी प्रकार को कोई भी ATM अप्लाई के लिए कहीं पे नहीं जाना पड़े, दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप घर से ही अपना जो है यूपीआई लेन देन कर सकते हो और आपको एक वर्चुअल एक ATM कार्ड भी मिलेगा जहां पे आप जो है उससे कहीं पेमेंट भी कर सकते हो, किसी भी अगर फॉर्म की आपको पेमेंट करनी वो भी पेमेंट कर सकते हो, या फिर किसी प्रकार डेबिट कार्ड से फ्लिपकार्ट, अमेजन वगैरह पे जो काम आपका वो ATM ATM debit card physical रूप से करता है वही काम ये करेगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है हम आपको आगे वीडियो में बताते हैं। वीडियो से संबंधित अगर आपको कोई भी चीज़ यहाँ पे समझ में नहीं आती हो तो हमें जो है Instagram पर follow कर मैसेज कर सकते हो, हम आपको कॉल के जरिए कॉन्टैक्ट कर लेंगे। दोस्तों आइए चलते हैं, हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है। तो दोस्तों आइए चलते हैं हमारे साथ मोबाइल पर।
तो दोस्तों आपको पेटीएम एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। पेटीएम एप्लीकेशन को आजकल सभी जानते हैं, तो आपको पेटीएम में ही आज हम सेविंग अकाउंट खोल के दिखाएंगे। तो आपको यहाँ पे प्रोसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद ये आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेगा, देखेगा कि ये मोबाइल नंबर इसी हैंडसेट में है या फिर नहीं भी। वेरीफाई करने के बाद आपको जो है यहाँ पे लिंक bank account का एक ऑप्शन दिखाएगा, तो आपको ये I will in bank account later के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि हमें यहाँ पे पेटीएम में ही सेविंग अकाउंट खोल देना है। तो यहाँ पे आपको please submit your basic detail to activate your Paytm wallet. तो आपको यहाँ पे अपने वॉलेट को एक्टिवेट ही करना सबसे पहले करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे नहीं करोगे तो जब आपको अकाउंट खोलना होगा तो आप यहाँ पे कर सकते हो। वैसे आपको यहाँ पे आधार कार्ड डाल के कर देना है, तो हम इसको जो है बाद में जो है हम इसको स्किप कर देते हैं, तो हम सिंपल से स्किप कर देते हैं। स्किप कर देने के बाद इसका इंटरफेस आपको इस तरीके से दिखाई देगा। अभी आपको यहाँ पे आपकी के वाई सी वाई सी सब चीज़ ड्यू दिखाई देंगी। तो आपको वहाँ पे जहाँ पे आपने पहले स्किप किया था वॉलेट वाले ऑप्शन पे, तो आपको वहाँ पे वो अपने डॉक्यूमेंट घेर लेने हैं। घेर देने के बाद आपको इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे नीचे पासबुक के पास में एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट bank account का ऑप्शन खोलने का। तो आपको अपना अकाउंट जो खोलना है तो आपको इसी बैंक में, पेटीएम के पेमेंट बैंक में खोलना है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे जो इस bank account के फीचर्स हैं वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें आपको सबसे नीचे लिखा है debit ATM card with RuPay platinum benefit. तो आपको ये रुपे के सिग्नेचर के साथ आपको डेबिट कार्ड मिलेगा। यहाँ पे डेबिट जो डेबिट ATM कार्ड है उसकी यहाँ पे कोई आपको ना तो कोई एनुअल फीस है ना कोई चार्जेस है, फ्री है ये। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है फ्री डिजिटल डेबिट कार्ड और ऑल ऑनलाइन शॉपिंग, तो आपको किसी तरीके का कोई भी यहाँ पे पे, पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो check out opening account state check opening, तो यहाँ पे तो यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे आपका आधार कार्ड जो है, तो यहाँ पे आपको प्लीज़ सबमिट your basic detail, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे आधार कार्ड अपना यहाँ पे घेर देना है, आधार कार्ड और आधार कार्ड का नंबर और यहाँ पे आपको नाम और इस चेक बुक के करके एक्टिवेट माई वॉलेट, यानी आपको पहले वॉलेट ही पेटीएम का एक्टिवेट करना पड़ेगा, लेकिन उससे कोई मतलब वो नहीं है। लेकिन आपका यहाँ पे डिटेल गिरोगे तो सेविंग अकाउंट ही आपका यहाँ पे खुलेगा। तो हम यहाँ पे जल्दी से बेसिक सी डिटेल घेर देते हैं। तो आपको यहाँ पे घेरने के बाद एक्टिवेट माई वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी फिलअप कर देना है।
तो दोस्तों इस तरीके से आपको जो आपने अपने आधार कार्ड डालने के बाद, ओटीपी डालने के बाद जो है आपको जो है वो आपकी केवाईसी हो जाएगी। अभी मेरी पेंडिंग दिखा रही है, हो सकता तो ये मैंने रात के समय की, हो सकता है इस वजह से आपको जो है आपका ये सिंपल से आपको उसी तरीके से हो जाएगा। आपको जो है कुछ नहीं करना। फिर आपको जो अगला स्टेप जो करना है वो हम आपको बता देते कि किस तरीके से आपको ये दिखाई देगा। तो जैसे ही आप जो है केवाईसी वाईसी आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी, आप फिर से अगर जो पेमेंट बैंक वाले अकाउंट में जाओगे तो आपको यहाँ पे वो आपको पासवर्ड गिनना पड़ेगा जो आपने उस टाइम बनाते टाइम जो आपने यहाँ पे अपना पासवर्ड गिरा था, तो हमने वो पासवर्ड यहाँ पे गिर दिया है। गिरते ही आपको जो है ये थोड़ा सा वेट लेना होगा, थोड़ा सा वेट लेगा। वेट लेने के बाद जो है ये आपका जो है सिंपल से खुल जाएगा, जो भी पासवर्ड है इसका, तो ये आपको जो है खुल जाएगा। खुलने से ही आपको जो है इस तरीके से आपको जो है आपका डेबिट कार्ड यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इस डेबिट कार्ड से आप phone पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी अगर आप किसी भी तरीके का यूपीआई लेन देन करना चाहते हो तो कर सकते हो। कहीं पे भी ऑनलाइन कोई भी सामान मंगाना चाहते हो इसकी पेमेंट करके इससे तो कर सकते हो। ये एक तरीका ही सेविंग अकाउंट है, जैसे कि SBI, bank of India, Punjab national bank, तो इस तरीके ही पेटीएम पेमेंट बैंक का सेविंग अकाउंट है। तो दोस्तों अगर वीडियो से आपको थोड़ी बहुत मदद हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।